Hello everyone, welcome to abhimanu IAS। तो 2024 आ चुका है। क्या आप लोगों ने कुछ 2024 के लिए सोचा? क्या सोचा कि अब अपनी csat की तैयारी 2023 से 24 पे आ चुकी है। मतलब हम ये कहेंगे कि 2023 में पेपर हुआ था, अभी तक में हम क्या कह रहे थे कि 2023 में पेपर हुआ है, क्योंकि अब हम 2024 में आ चुके हैं तो 23 था हो गया है ना। <clears throat> देखो, जब, जब भी आप दो, जब भी आप csat की बात करोगे ना, तो 2023 के पेपर को हमेशा याद रखना, क्योंकि 2023 के पेपर ने बताया कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कितने इंपॉर्टेंट है और क्यों हमें इनको बार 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 करना चाहिए। मैं ये नहीं कहूंगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपने एक बार कर लिए तो खत्म, नहीं, इनको रेगुलर बेसिस पे कीजिए, इनको आप क्या करो, रिपीट करो, क्योंकि यहां पे कॉन्सेप्ट है, ठीक है, यहां पे आपके लॉजिक है और यहीं से आपको पता चलेगा कि डिफिकल्टी लेवल क्या है, यहीं से पता चलेगा हमें कि हमारा डिफिकल्टी लेवल क्या है। क्लियर? क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमें बताते हैं कि आने वाले जो, जैसे 15 था, पंद्रह ने मुझे, 15 ने मुझे थोड़ा हिंट दिया कि 16 का पेपर कैसा आ सकता है, 16 ने हिंट दिया 17 का कैसे आ सकता है, 17 ने बताया 18 का। इसी तरीके से एक्चुअली क्या था, 23 का मुश्किल क्यों था, क्योंकि 23 के पेपर में हमेशा जब भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बात आती है, मैं बताता हूं क्या था, पिछले 5-6 साल के पेपरों के सबसे मुश्किल क्वेश्चंस को लाके डाल दिया गया। जिस स्टूडेंट ने, जिस एस्पिरेंट ने मेरे साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किए थे ना, या आपको कहीं से भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किए थे, उस उन्होंने तो अच्छा किया था और अच्छे मार्क्स आए थे, ठीक है। बट आपके लिए है कि आप अब कैसे लेके चलेंगे इसको, क्योंकि अब 2024 आ चुका है आपके पास। अब आप कहोगे यार इसी साल तो मेरा एग्जाम है, पहले हम क्या कह रहे थे यार अगले साल एग्जाम है, बट अब क्या है इसी साल एग्जाम है। तो टारगेट बेस्ड स्टडीज करनी होगी आपको। क्या करनी होगी, बात करेंगे क्यों टारगेट बेस्ड स्टडीज लायक है, ठीक है। तो अगर आप अभी भी तैयारी करने का मूड बना रहे हैं, बनानी है कहने का मतलब जो करना चाह रहे हैं वो तो जुड़ चुके हैं। अब टाइमिंग क्या रहने वाली है, मेरी टाइमिंग रहने वाली है 3 से लेकर 4:30, 1.5 घंटे का बैच है। बट बेसिकली ये तैयारी मेरी जाती है 5 बजे तक। क्यों जाती है लेक्चर में, क्यों जाता है भाई, बताएंगे थोड़ी देर में, विचार विमर्श करते हैं हम कुछ क्वेश्चंस के ऊपर, कैसे बताएंगे। 4 डेज अ वीक, हफ्ते में 4 दिन क्लासेस रहने वाली है। आपके पास 180 प्लस लेक्चर्स हैं। अभी आपको थोड़े ज्यादा श्योर होंगे क्योंकि जो हमारा वीकली टेस्ट डिस्कशन है वो भी उसके अंदर है, ठीक है। तो एक्चुअली ये क्या, ये पार्ट ए है आपके पास और ये पार्ट क्या है मेरे पास, पार्ट ए है और पार्ट बी है। पार्ट ए में क्या आपके पास अराउंड 90 लेक्चर्स और पार्ट बी में क्या आपके पास 90 प्लस लेक्चर्स, ठीक है। अभी 90 90 प्लस का क्या खेल है सुनिए। देखो सबसे पहले बी पार्ट को हम टारगेट करते हैं। बी पार्ट में क्या है, आपके प्रीवियस ईयर लेक्चर्स कितने हैं स्टूडेंट्स मेरे पास 50, एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशंस कितने मिलने वाले हैं हमें 50 प्लस, लाइव मेंटरशिप सेशंस कितने मिलने वाले हैं हमें 30 plus. So these are three parts including by part B, it means 90 plus lectures. Okay, तो 90 जो लेक्चर्स हैं ए में वो किस रूप में है, कैसे मिलेंगे उसको भी देख लें जरा। देखिए ये कैसे मिलने वाले हैं स्टूडेंट्स हमें, टोटल लंबे लेक्चर्स हैं 50 क्वांट के और एक लेक्चर कम से कम डेढ़ से दो घंटे का, ये ज्यादा भी है मेरे ख्याल इससे कुछ ज्यादा भी मिलेगा, ठीक है। 25 आपके लॉजिकल के लेक्चर्स हैं, मतलब लॉजिकल रीजनिंग के भी 25 लेक्चर दिए गए, तो मतलब मेरे साथ क्वांट और रीजनिंग आपके ऑलमोस्ट 75 लेक्चर्स हैं, ठीक है। और आपके पास 15 लेक्चर आपको इंग्लिश के मिलने वाले हैं जो कि कॉम्प्रिहेंशन को हम समझेंगे अच्छे से, ठीक है। तो ये मेरे पास 90 प्लस है। इसको छोड़ के इस बैच में बहुत कुछ है जो वन बाय वन मैं आपको बता रहा हूँ। देखो सबसे पहले क्या है इसमें, इसमें है मेरा वीकली शेड्यूल, ठीक है स्टूडेंट्स, वीकली शेड्यूल है। वहां पे वीकली शेड्यूल में आपको पता चलेगा वीक में लेक्चर कौन कौन से हैं, कि इस वीक आपके पास कौन कौन से लेक्चर हैं। एक बात और, ये वाला जो मेरा बैच है ना, ये मेरा बैच है ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच, ये है मेरे पास ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच, मतलब कि ये मेरे पास आप घर बैठ के भी इसे लगा सकते हैं और, अ, हमारे हेड सेंटर मोहाली में आके भी इसे आप अवेल कर सकते हैं स्टूडेंट्स। क्लियर? देखो अब वीकली शेड्यूल, वीकली लेक्चर दिखेगा आपको। अब लेक्चर के साथ तीन अटैचमेंट दिखेंगे आपको, वह लेक्चर के साथ तीन अटैचमेंट दिखेंगे। सबसे पहले क्या दिखेगा आपको, लेक्चर की पीडीएफ। सबसे पहले क्या दिखेगा आपको, लेक्चर की पीडीएफ दिखेगी, ठीक है स्टूडेंट्स। नंबर दो पे आपको दिखेगा रिसोर्सेस, और नंबर तीन पे आपको क्या दिखेगा यहाँ पे, सबसे पहले लेक्चर की पीडीएफ, फिर आपको दिखेगा रिसोर्सेज, और नंबर तीन पे हमें क्या दिखने वाला है यहाँ पे, प्रैक्टिस शीट। अब एक एक करके समझते हैं ये तीनों चीजें क्या है मेरे पास, ठीक है। प्लीज ध्यान से सुनो क्या आपको इस बैच में मिल रहा है, क्योंकि ये है मेरा zero to hero batch. Clear? देखो सबसे पहले क्या है मेरे पास, लेक्चर की पीडीएफ, मतलब जो मैंने क्लास में करवाना है वो पीडीएफ के तौर पे आपके पास प्री अपलोडेड है किसमें, लेक्चर, वो और हमेशा रहेगा कि उस पर्टिकुलर लेक्चर में हमने कौन कौन से क्वेश्चंस किए थे, कभी कुछ मिस हो जाए, कभी डेटा आपने पूरा ना लिखा हो या सोल्यूशन ना समझ आ रहा, तो वहां पे आप जाके उसको डाउनलोड कर पाएंगे, वो आपके पास वैलिड रहेगा till the batch ends. Clear? मतलब जब तक आपके पास वैलिडिटी है बैच की पूरे एक साल। क्लियर? नेक्स्ट है मेरे रिसोर्स। रिसोर्स मेरे पास क्या होगा, रिसोर्सेज में मेरे पास वो डेटा होगा जो क्या होगा, बताइए बताइए प्लीज, बताया मैंने बहुत बार जी। जहां पे चैप्टर के बारे में बताया होगा, जैसे कि क्या उस चैप्टर में इंपॉर्टेंट है, क्या क्या कुछ वन लाइनर बनते हैं, क्या कुछ शॉर्टकट्स हैं कोई, क्या कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस हैं जो क्वेश्चन मेरे को इनडायरेक्ट वे में समझाएं, है ना, या डायरेक्ट वे में समझाएं, ठीक है जी। नंबर तीन पे क्या प्रैक्टिस शीट। <coughs> देखो प्रैक्टिस शीट में क्या हुआ, जैस जिस तरह के क्वेश्चन हमने आज कक्षा में या क्लास में डिस्कस किए, उसी तरह के कुछ क्वेश्चंस 10 से 20 क्वेश्चंस आपको डेली प्रैक्टिस के लिए मिलेंगे। डेली का मतलब है जब भी हमारी 3 से 4 दिन क्लास है, यहाँ पे हमें वो लेक्चर्स, सॉरी वो पीडीएफ और वो प्रैक्टिस शीट हमें देखने को मिलेगी। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, ये 30 मिनट क्यों एक्स्ट्रा थे? ये जो मेरे पास नंबर 3 पे प्रैक्टिस शीट है, जैसे आज मैंने प्रैक्टिस शीट दी तो नेक्स्ट क्लास में आपके पास आधा घंटा मिलेगा आपको, उसको किसके लिए, उसकी डिस्कशन के लिए। तो डिस्कशन कम डाउट सेशन है स्टूडेंट्स ये मेरा 30 मिनट का, क्योंकि मैं वो काम नहीं करूंगा या abhimanu IAS वो काम कभी नहीं करता कि पूरे वीक के डाउट्स एक साथ लेके आओ। अब कौन सा डाउट इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं, अब डेली के डेली डाउट्स वो लाइए क्लास में और अपना सॉल्व कीजिए। क्लियर? पूछिए मुझसे या रिस्पेक्टिव टीचर से पूछिए। चलिए जी, नेक्स्ट मेरे पास क्या है, ये सी समझ आ गई। अब मेरे पास आता है सबसे एंड में वीकली टेस्ट। जो हमने क्लास में किया पूरे वीक में, जो हमने पूरे वीक में क्लास में किया उसका एक वीकली टेस्ट होता है मेरा कब, <coughs> एवरी संडे। हर संडे को मेरा वो क्लास में टेस्ट होता है। कितने बजे स्टूडेंट्स पता है आपको कितने बजे? यस, 1 बजे, 1 पीएम पे वो मेरा वीकली टेस्ट होता है। क्लियर? अब इसका सोल्यूशन देखो, सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, कोई भी मेरे पास क्वेश्चन है या कोई भी पीडीएफ है या कोई भी असाइनमेंट है या कोई भी टेस्ट है, उसका सोल्यूशन कैसे मिल रहा है मुझे? इसका सोल्यूशन मुझे मिलेगा वीडियो सोल्यूशन। क्यों भाई वीडियो सोल्यूशन क्यों? एक पेज में भी तो दे सकते हैं जैसे बाकी दे रहे हैं, बाकी तो 2-3 हजार में भी CSAT दे रहे हैं, बट क्या वो क्वालिफाई करवाएंगे? बिल्कुल नहीं करवाएंगे। ना वो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाएंगे, ना आपका डेली का डाउट सेशन लेंगे वो, ना वो आपके पास आपका वीकली टेस्ट होगा, कुछ नहीं होगा, मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। डाउट सेशन के नाम पे क्या होगा, मंथ में 1-2 डाउट सेशन दे दिया आपके, आप खुश हो जाएंगे, ठीक है अभी डाउट सेशन मिल रहा है। बट क्या पूरे महीने के डाउट आप एक दिन में लेना चाहोगे? बिल्कुल भी नहीं, मैं बिल्कुल नहीं चाहूंगा कि पूरे जो मेरी क्लास है, सपोज करो 3 क्लासेस हैं, मंथली आपके पास 12 से 15 क्लासेस होगी, ठीक है, 4 हफ्ते हो गए, 4 3 12, 4 चौके 16, 12 से मतलब आपकी 12-15 के अराउंड क्लासेस हैं। तो क्या 15 क्लासेस के डाउट एक क्लास में लेंगे? बिल्कुल नहीं, अलग अलग टॉपिक्स भी होंगे। सपोज करो आज मेरा टॉपिक खत्म हो गया है ना, 2 क्लासेस में मेरा कोई टॉपिक खत्म हुआ या कुछ शॉर्ट टॉपिक्स भी होंगे जो एक क्लास में ओवर होंगे, क्या उसके डाउट्स मैं पूरे महीने याद रखूंगा? बिल्कुल नहीं, मेरे को लेटेस्ट पैटर्न के डाउट ही मेरे याद रहते हैं। क्लियर? तो ये गलती प्लीज मत कीजिएगा। क्लियर? <coughs> तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अगर कोई डाउट हो तो nine five one triple seven one six five one इस नंबर पर स्टूडेंट्स आप कॉल भी कर सकते हो और इस नंबर पर आप व्हाट्सएप भी कर सकते हो। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है मेरा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, प्लीज इसे भी आप अवेल कर लीजिए। क्लियर? चलिए।
चलिए आज हम करने वाले हैं परसेंटेज से रिलेटेड बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चंस, बहुत अच्छे क्वेश्चंस और लेटेस्ट ट्रेंड के क्वेश्चन जो लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड है। Clear? The ratio between monthly income and expenditure of Vedic is eight ratio five. If his income increase by 20% and expenditure increase by 30%, then find the percentage increase or decrease in his monthly savings. देखिए सबसे पहली बात, मेरे पास इनकम होता क्या है? अगर मैं बात करूं इनकम, इनकम होता है मेरे पास expenditure plus of income is expenditure plus savings. मतलब इनकम की बात करें, एक्सपेंडिचर में सेविंग को जोड़ दे तो इनकम आएगी। क्लियर? यानी मेरे को क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या दिया हो देखो, ठीक है। अच्छा, अगर 8 मेरी इनकम है तो 5 मेरा एक्सपेंडिचर है, तो डेफिनेटली 3 सेविंग्स होना चाहिए स्टूडेंट्स। यस, ये ध्यान रखिएगा। देखो जब भी, देखो मैं आपको एक बात बताऊं, सपोज करो मेरे पास ए रेशो बी है, मैंने बोला ये मेरे पास नाइन रेशो फाइव है। अच्छा, अगर मैं इसको 10 से मल्टीप्लाई करूं, if I multiply this number by 10, यानी 90 और 50, क्या ये अभी भी नाइन रेशो फाइव में? Yes, it is in nine ratio five, ये नाइन रेशो फाइव में है अभी भी, ठीक है। तो अगर मैं इस पूरी इक्वेशन को 0 लगा देता हूं या 10 से मल्टीप्लाई करता हूं तो आसान हो जाएगा, क्योंकि कई बार कॉम्प्लिकेटेड अगर मुझे कैलकुलेशन होगी तो मैं इजीली कर पाऊंगा। जैसे if income increase by 20%, देखो इनकम का 20% बढ़ाइए, यानी 80 का 20%, 80 गुना 20 बटा 100, यानी इसका 16% बढ़ाओ, यानी इसका 16 बढ़ा दो तो इनकम कितनी आ गई मेरे पास, इनकम होगी मेरी 96। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, ये लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चन है और बहुत अच्छे आंसर इसके मिलेंगे आपको। If the income increase by 20% and expenditure increase by 30%, यानी एक्सपेंडिचर को कितना बढ़ाया हमने 30%, यानी पांच थी पंद्रह, यानी 15 बढ़ गया, और ये कितना हो गया मेरे पास, it become 65। Clear? Then find the percentage increase और डिक्रीज इन मंथली सेविंग्स। देखो बेटा इनकम मेरे पास कितना है, 96 हो गया, एक्सपेंडिचर कितना 65, इनको माइनस करो जरा, कितना आएगा मेरे पास 31। इसका मतलब अगर बढ़ी हुई मेरी इनकम 96 थी, एक्सपेंडिचर 65 था, तो सेविंग्स will how much 31। इसका मतलब कितना इंक्रीमेंट हुआ, एक का इंक्रीमेंट। आप कहोगे सर एक का इंक्रीमेंट हुआ कितने पे, 30 इंटू ऑफ मुझे क्या बताना 100%, तो 10 बाय 3% यानी कितना हो गया three one by three percent increment. Option number C मेरा बिल्कुल सही उत्तर है इस प्रश्न का। क्लियर? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, एज वेल एज लाइक कीजिए। क्लियर? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ रहा हूं मैं, बहुत इंपॉर्टेंट था ये क्वेश्चन। चलिए जी, ये क्वेश्चन आज की क्लास का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से है। चलिए, Swati pays tax at the rate of 30% on her entire income of 90,000। मतलब स्वाति ने क्या किया, स्वाति की सैलरी है नाइन्टी थाउजेंड। स्वाति ने इस पर थर्टी परसेंट का क्या दिया, टैक्स दिया। स्वाति ने क्या किया, थर्टी परसेंट टैक्स दिया। जितना मर्जी हो, अभी उसकी कोई मुझे इंफॉर्मेशन नहीं लेनी क्योंकि मुझे अभी क्वेश्चन में और कुछ भी दिया। क्लियर? चलो, Rama pays tax at the rate of forty percent. अब रमा जी इनकी फ्रेंड, रमा पेज, अच्छा ये कि रमा ने क्या किया, रमा कितना पे कर रही है अब यहाँ पता नहीं मुझे कितना, रमा ने कितना टैक्स पे किया, फोर्टी परसेंट, ठीक है, और इंटायर इनकम ऑफ वाई। इसका मतलब <coughs> रमा की इनकम क्या थी मेरे पास, वाई, और इसने क्या किया, फोर्टी परसेंट का आपको टैक्स दिया। If overall tax rate on the entire combined income is two thirty seven percent, इसका मतलब मैंने क्या किया, मैंने स्वाति से कुछ टैक्स कलेक्ट किया और मैंने रमा जी से कुछ टैक्स कलेक्ट किया। क्लियर? तो मुझे अल्टीमेटली क्या पता चला कि दोनों से मिलकर जो मुझे टैक्स मिल रहा है ना, वो कितना मिल रहा है, थर्टी सेवन परसेंट। अब तो आपको थोड़ा थोड़ा हिंट मिला। Then what is the value of Y, मुझे वाई की वैल्यू निकालनी है। How will do this question? मैं अभी भी बताऊंगा, सॉरी पूछूंगा और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप ये बताइएगा जब आपने ये क्वेश्चन देखा तो क्या आपके दिमाग में आया कि एलिगेशन मिक्सचर का क्वेश्चन? प्लीज कमेंट बॉक्स में बताइएगा, एलिगेशन एंड मिक्सचर। ये बेसिकली क्वेश्चन किसका है हमारा, एलिगेशन एंड मिक्सचर का, ठीक है। देखो Swati pays tax at the rate thirty percent, इसका मतलब मैं बात करूं स्वाति की, स्वाति ने कितने परसेंट दिया, थर्टी परसेंट, रमा ने कितना दिया, फोर्टी परसेंट, और अल्टीमेटली कितना बचा मेरे पास, मतलब बना कितना, thirty seven percent, is that it? Yes भाई, दोनों को माइनस करो, फोर्टी माइनस और थर्टी सेवन कितना है, थ्री, और थर्टी सेवन माइनस थर्टी कितना है, सेवन। इसका मतलब ये किसका रेशो आया, किसका, forty percent on entire income. आप क्या कहोगे, फोर्टी परसेंट टैक्स पर इनकम, ऐसी बोलोगे, ऐसी बोलोगे टोटल इनकम पे। तो ये बेसिकली रेशो किसका बना मेरा, इनकी इनकम का। ध्यान रखिएगा थोड़ा सा, क्लियर। इसमें बच्चे थोड़े पजल हो जाते हैं कि क्यों। तो भाई थ्री की वैल्यू कितनी है मेरे पास, नाइन्टी थाउजेंड, कितने गुना, थर्टी थाउजेंड टाइम्स, ओ सॉरी थर्टी थाउजेंड, हाँ थर्टी थाउजेंड टाइम्स, तो इसको भी थर्टी थाउजेंड टाइम कर दूं, answer is two one zero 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 zero, so two lakh ten thousand, option number D is the right answer. Clear? तो please like, share, subscribe the channel as well as the video. Clearly? चलिए जल्दी से करिए प्लीज। चलिए होपफुली ये दो क्वेश्चन बड़े बेहतरीन क्वेश्चन थे, आपको समझ आ गए होंगे। <coughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है मुझे।
अगला भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ परसेंटेज का खेल है सारा, और मुझे कुछ नहीं बताना। देखिए क्या कह रहा है question, two successive increment of 30% each is by what percentage more than two successive decrement of 30% each. इसका मतलब क्वेश्चन साफ साफ ये कह रहा है कि अगर मैं 30-30% के दो इंक्रीमेंट करता हूं, है ना, सबसे पहले मैंने 30-30% के दो इंक्रीमेंट किए, मेरे पास कुछ इंक्रीमेंट आया होगा, है ना, 100 से मैं किसी चीज पे गया, मतलब जो भी होगा एबीसी। उसके बाद वो कह रहा है अगर सेम इनकम में 30-30% के दो डिक्रीमेंट कर दूं, 30-30% के अगर दो इंक्रीमेंट कर दें, तो जो गैप है वो कितना ज्यादा या कम होगा फाइनल वाले से। देखें जरा, देखो सबसे पहली बात केस वन की बात करते हैं, 30% इंक्रीमेंट ईच, यानी ओरिजिनल और फाइनल की बात करूंगा जैसे मैं हमेशा करता हूं। देखिए स्टूडेंट, 30% का मतलब कितना है, थ्री बाई टेन होगा, यानी जो दस वैल्यू थी कितनी होगी, तेरह फर्स्ट, फर्स्ट टाइम के लिए, सेकंड टाइम के लिए भी सेम है, तो जो दस वैल्यू थी कितनी होगी मेरे पास, वन थ्री। इसका मतलब जो दस गुना दस मेरे पास सौ था वो कितना हो गया, thirteen into thirteen is one sixty nine. यानी मैं साफ साफ कह सकता हूँ यहाँ पे कि स्टूडेंट सिक्सटी नाइन परसेंट का इंक्रीमेंट है, कि अगर इंक्रीमेंट आए तीस तीस के हिसाब से तो मेरा कितना आएगा, थर्टी आ गया, तो सॉरी सिक्सटी नाइन आ गया। चलिए केस टू की बात करते हैं जरा, थर्टी परसेंट डिक्रीमेंट ईच, यानी ओरिजिनल और ये क्या फाइनल, यानी जो दस वैल्यू थी वो कितनी होगी, सात, सेकंड जो दस वैल्यू थी वो कितनी होगी मेरे पास, सात, यानी जो वैल्यू हंड्रेड थी वो कितनी होगी मेरे पास, जो बेसिकली मेरे पास हंड्रेड वैल्यू थी कितनी होगी, फोर्टी नाइन। यानी अब क्या कहेंगे कि कितने का डिक्रीमेंट आया, अभी भी आप कहोगे फिफ्टी वन परसेंट, है ना, इसका मतलब शुरू में सिक्सटी नाइन था, अभी कितना फिफ्टी वन, यानी बेसिकली कहोगे कितने का इंक्रीमेंट आया या कितने का डिफरेंस है, भाई अठारह का डिफरेंस है बेसिकली, कितने पे फिफ्टी वन इंटू ऑफ, मुझे ये फाइंड आउट करना था इस ब्रिलियंट क्वेश्चन से। तो क्वेश्चन क्या कह रहा था आपने समझा अच्छे से, बिल्कुल। तो तीन ठीक है अठारह सेवेंटी, तो छह सौ बटे सत्रह परसेंट, तो ये कितना हुआ सत्रह तीन इक्यावन, nine zero five eighty five point five बचा अप्रोक्सीमेटली थ्री के थो, थ्री से थोड़ा छोटा, तो कितना thirty five point two nine, yes thirty five point, क्योंकि पूरा नहीं जाएगा ये फिफ्टी है, ये कितना है बेसिकली फिफ्टी अपॉन सेवनटीन है मेरे पास, तो पूरा नहीं जाएगा, ये कितना आएगा पॉइंट थ्री, है ना, पॉइंट थ्री से थोड़ा छोटा। Option number D is the right answer. Clear. चलिए let us move on to the next question. In a city 85% of total number of people are on electrical roll cast their vote during an election. 10% of the voters uh, cast were declared invalid, मतलब 10% इनवैलिड है। If there were 3 lakh people on the electoral electoral roll and uh, Dinesh secured 1,37,700 valid votes, then percentage of the total number of votes did Dinesh secured? मतलब परसेंटेज में बताना। और देखो ऑप्शन भी 50.5, 70.2, 45.9 एंड 60.0%। देखिए सबसे पहली बात, let us do this question. मेरे पास क्या है, 100% है, ठीक है। इसमें क्या है, इन्हें 15% ने वोट नहीं किया, तो कितना बचा मेरे पास? <coughs> मेरे पास 85% बचा। Clear? 10% of voter cast their vote invalid, मतलब इसका 10%, इसका 10%, इसका 10% कितना, माइनस एट पॉइंट फाइव, तो कितना बच गया, 76.5% बचा मेरे पास। यस। अब देखो वो क्या कह रहा है क्वेश्चन, मतलब ये कितना था, ये वैलिड वोट्स है मेरे। अब एक दिनेश नाम का व्यक्ति है, उसको मिलते हैं one three seven seven double zero vote, उसको एक लाख सैंतीस हजार सात सात सौ वोट मिलते हैं। इसका मतलब मुझे सबसे पहले क्या क्या बात बोली है, सौ परसेंट की वैल्यू कितनी है, थ्री लाख। अगर सौ परसेंट की वैल्यू ये है तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी है मेरे पास, थ्री थाउजेंड। क्लियर? तो मेरे पास seventy six point five percent की वैल्यू कितनी दी होगी, कितना आएगा देखो, three thousand into seven sixty five divided by ten, तो सेवन सिक्सटी फाइव इंटू थ्री, देखो ये कितना हो गया। अगर मैं सेवन सिक्सटी फाइव इंटू सिर्फ थ्री करता हूँ, दो जीरो बाद में लगा देंगे, सात या इक्कीस सौ, छः अठारह यानी एक सौ अस्सी, और पाँच तीन पंद्रह, पाँच नौ two two nine five double zero, two two nine five double zero, इतने नंबर ऑफ वोट्स मेरे पास वैलिड वोट्स है। तो सबसे पहले we have to find out the number of valid votes. अब मुझे क्या बोल रहा है कि दिनेश के पास ये वोट्स थे one three seven seven double zero divided by कितना, two two nine five double zero into of hundred percent. चलो भाई देखो जरा, मेरे पास अब ऑप्शंस हैं fifty point five, seventy point two, forty five point nine and sixty. देखो अगर बेसिकली मैं देखूं यहां से, मैं सिर्फ यूनिट डिजिट पे जाऊंगा, मतलब टू टू नाइन फाइव को मैं किसी नंबर से मल्टीप्लाई करूं और एंड में मेरे पास जीरो होना चाहिए। जीरो तो आ रहा है, देखो क्या पॉइंट फाइव से आएगा? नहीं जी, पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। पॉइंट टू से आएगा, पॉइंट टू से बन सकता है, पांच गुना दो दस बिल्कुल बन सकता है, नौ से बनेगा पैंतालीस। तो ये ऑप्शन खत्म हो गया और ये ऑप्शन मेरे पास खत्म हो गया, दो ऑप्शन बचे हैं। बट मैं पहले साठ की तरफ जाऊंगा, क्यों? आंसर ही साठ है। सीन क्या है, ये दो है, दो को अगर मैं सात से मल्टीप्लाई करता हूँ चौदह आएगा, यहाँ पे मैक्सिमम नंबर कितना है तेरह, तो करके देख लो two two nine five करके देख लो, ये होपफुली आपने नोट कर लिया होगा। मैं जो बता रहा हूँ ध्यान रखिएगा, पेपर में काम आती है ऐसी चीजें, ठीक है। मैंने पेन नहीं चलाया, but I am saying answer is option number आपका डी सिक्सटी परसेंट। देखो क्या दिया मुझे, two two nine five into छः, छः पंजा तीस, जीरो तीन, ठीक है जी। एंड में सात चाहिए, नौ छः चौवन सत्तावन सात पाँच, ये दूनी बारह पाँच सत्रह सात एक, छः दूनी बारह एक तेरह, one three seven seven zero और एक जीरो और आएगा। तो क्या ये आंसर है? Yes, option number D is the correct number. मैंने पूरी कोशिश की है कि इस को, इस क्वेश्चन की कैलकुलेशन कम करके आपको दिखा सकूं किस तरह के क्वेश्चन आने वाले हैं आपको पेपर में। क्लियर? चलिए let us move down to the next question, last question of the I think class. चलिए जी, ये एक्चुअली सिक्सटी ऐसे है, sixteen one point two, fifteen two by three, one fifty two नहीं है, ये सिक्सटीन पहले है, sixteen two one by two percent, fifteen two by three percent, sixteen two by three percent and sixteen one by three percent. These are my options. Clear? Ramesh buys three hundred mangoes for eleven hundred, यानी रमेश ने क्या किया, तीन सौ मैंगो खरीदे कितने के, ग्यारह सौ रुपए के, ठीक है। Some of these mangoes are rotten and are thrown away, मतलब इसमें से कुछ रोटन है एंड थ्रोन अवे, फेंक दिए। He sell the remaining mangoes five per each, मतलब एक मैंगो कितने का बेचा, पांच रुपए का बेच दिया, and make a profit of one fifty. इसका मतलब बेसिकली होगा क्या, ग्यारह सौ रुपए की चीज कितने बेची होगी उसने, बारह सौ पचास रुपए की, ठीक है। अब देखो टोटल कॉस्ट क्या होगी मेरे पास, अगर टोटल, अगर आप टोटल कॉस्ट की बात करें, cost of one mango into number of mango, मुझे क्या बताना है भाई, टोटल नंबर ऑफ मैंगो तो शुरू में मुझे बताने हैं। तो टोटल कॉस्ट कितनी, बारह सौ पचास, एक मैंगो पांच रुपए का into of number of mangoes, ये कितना होगा दो सौ पचास, यानी नंबर ऑफ मैंगोज कितने मेरे पास दो सौ पचास, यानी अगर मेरे पास तीन सौ मैंगो थे, दो सौ पचास मैंगो मेरे पास लेफ्ट आउट, ये आप कहोगे सोल्ड आउट, तो कितने मैंगोज बचे, पचास क्या थे हमारे टोटल, यानी पचास रोटन थे कितने में से, three hundred into of hundred percent, तो फिफ्टी बाई थ्री कितना हो मेरे पास, sixteen two by three percent, option number C is the right one. Clear? तो सी मेरे पास बिल्कुल सही आंसर है इसका। तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना वीडियो को मत भूलिए, as well as the channel. चलिए।
चलिए students, in a certain year, एक और क्वेश्चन है सॉरी मेरे पास, the population of city was 18,000. If in the next year the population of male increased by 5% and the that of female increased by 7% and the total population increased by 19200, then what was the ratio of population of male to the female in the given year? देखो मेरे पास शुरू में क्या दिया है, मेल प्लस फीमेल कितने मेरे पास 18,000 है ना, चलिए 18,000 है। The population of male increase by 5%, male increase आ गया 5% और फीमेल की इंक्रीमेंट कितनी है 7%, और अल्टीमेटली ये मेरे पास कितना आ गया 19,200। देखो आपको अपने क्वेश्चन बताता हूँ, छोटा सा ध्यान रखना इस क्वेश्चन के लिए जरूरी है। सपोज के लिए मैंने कहा 50 प्लस 50, ये कितना हुआ 100 हुआ। अच्छा अगर मैं इसको 10% बढ़ाता हूं तो ये कितना हो गया, इसका 5 बढ़ गया, 55 आ गया। इसको अगर मैंने 10% बढ़ाया कितना हो गया, प्लस 5 आ गया, यानी 55 हो गया। 55 प्लस 55 कितना हो गया 110। यानी मैं बेसिकली बात करूं ये वैल्यू भी 10% बढ़ी। इसका मतलब अगर कोई दो वैल्यूज या कोई एक थर्ड वैल्यू दो वैल्यू से मिलकर बनी है और मैंने इनिशियल दो वैल्यूज को सेम बढ़ाया तो फाइनल वैल्यू ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। इसी तरीके से मैंने हमेशा छोटे वाली परसेंटेज को टारगेट करना है। सपोज करो मेल को 5% बढ़ाया और फीमेल को ही 5% बढ़ाया और इसका 2% मैंने यहां लिख दिया, ठीक है, ध्यान से देखो जरा। फिर वो क्या कह रहे हैं कि इसका भी पा-, 5% बढ़ता, यानी अट्ठारह पंजे नब्बे, यानी यहां कितना बढ़ता मेरे पास 900 बढ़ता, क्लियर। इसका मतलब यहां पे कितना बढ़ा था 1200। इसका मतलब यहां पे जो 300 का गैप है वो क्यों है, क्यों है, क्योंकि 2% फीमेल अभी बचे हैं। तो मैं क्या कहूंगा 2% of female is equal to 300, तो 1% ऑफ फीमेल कितनी हुई 150। तो आप क्या कहेंगे 100% ऑफ फीमेल 15,000, यानी टोटल मेरे पास क्या है, अगर 18,000 में से 15,000 फीमेल्स हैं तो 3,000 क्या होंगे मेरे पास, डेफिनेटली मेल होंगे। तो मुझे क्या पूछा क्वेश्चन में, अब मेल एंड फीमेल, तो मेल कितना है 3,000, तो ये कितना है 3,000 रेशो 15,000, यानी कितना आ गया 1 ratio 5। Option number B is the correct one. Clear. तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था और इंपॉर्टेंट भी था। क्लियर। तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूले channel as well as the video. Clear. चलिए, मैंने आपको शुरू में बताया था कि ऑनलाइन ऑफलाइन कोर्स है आपका, ठीक है, आप अवेल कर सकते हैं। CSAT का फुल कोर्स, कोई बुक की जरूरत नहीं, सब यहीं पे मिलेगा आपके वीकली टेस्ट भी, आपके रिसोर्सेज भी, आपके, आ, हर लेक्चर के साथ क्लास असाइनमेंट भी है और वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अच्छे से दिया गया। क्लियर। चलिए नेक्स्ट मैं बात करता हूँ माइक्रो को। देखो शुरू में मैंने टारगेट बेस्ड स्टडीज की बात की थी।
टारगेट बेस्ड स्टडी कैसे? कि आपको जैसे पता है नंबर सीरीज हो गया आपका, है ना, रीजनिंग की थोड़ी सी बात कर लूं, आपका कोडिंग डिकोडिंग हो, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। परसेंटेज से डेफिनेटली एक से दो क्वेश्चन हर क्लास में आता है आपके, सॉरी हर आपके उसमें आता है, क्या कहते हैं अपने को, पेपर में आता है। तो क्यों ना पहले परसेंटेज कर लें। तो क्या उसके लिए पूरा कोर्स खरीदना होगा? नहीं स्टूडेंट्स, नहीं, आपको पूरा कोर्स नहीं खरीदना, आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, एक माइक्रो कोर्स खरीदना है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, मैं आपको बता देता हूं उसके बारे में क्या है। <coughs> चलिए देखो जी, देखिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया आपके पास। यहाँ पे पूरा खुलता नहीं एक्चुअली, इसीलिए मैंने में कोशिश कर रहा हूँ खोलने की इसको। चलिए बेटा मिनट, ये एक आधा सेकंड लेगा आपके पास। चलिए यहाँ पे स्टूडेंट्स हम करेंगे चूज एग्जाम, हमें करना है सिविल सर्विसेज CSAT, क्लियर। <coughs> देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्या है, मेरे सारे सब्सक्रिप्शन हैं, यहाँ वीडियो कोर्सेज हैं, टेस्ट कोर्सेज और यहाँ पे माइक्रो वर्सेस Micro Courses है मेरे पास, ठीक है। देखिए सबसे पहले यहाँ पे दस डिजिट का मोबाइल नंबर डालना आपने, ठीक है। मोबाइल नंबर डालेंगे तो यहाँ पे कॉल मी और आपके पास व्हाट्सएप का आपको दिया गया, जैसे आप जुड़ना चाह रहे हैं हमसे तो टीम अपने आप जुड़ जाएगी आपसे, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात करेंगे हम, जैसे पूरा बंडल साढ़े तीन हजार से थोड़ा सा ज्यादा है ना, thirty five hundred sixty two rupees का, क्लियर। बट अगर नंबर सिस्टम जो इतना इंपॉर्टेंट है कि वन फोर्थ आपका पार्ट लेके बैठा है, तो कितने का सिर्फ और सिर्फ थ्री ट्वेंटी फोर रुपीज का। दस लेक्चर दिए गए, नो वेब नोट्स और four twenty three multiple choice question देखने को मिल रहे हैं। What about multiple choice question? ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का कंपाइलेशन है आपके पास, मतलब इसके अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके, क्लियर। ये वेब नोट्स क्या है यहाँ पे, वेब नोट्स आपके पास वो डेटा है, वो आपके पास थ्योरी पार्ट है, जो क्वेश्चन जो लगा, जो आपको बताएगा कि इस चैप्टर में क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट और कैसे कैसे हमें करना है, और इसमें कुछ शॉर्टकट्स दिए होंगे, जिसमें रिसोर्सेज की बात शुरू में की थी ना, वो ही यहाँ पे वेब नोट्स का काम आपके पास, क्लियर। और दस लेक्चर्स मिल रहा है जो घंटे से डेढ़ घंटा मिनिमम का आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट सिंप्लीफिकेशन फिर आ गया percentage, permutation, combination, time and distance, फिर आ गया एवरेज, नंबर सीरीज, ठीक है। जैसे हमने अभी बात की थी किसकी? परसेंटेज अभी हम कर रहे थे, तो परसेंटेज का वन सिक्सटी एट रुपीज़ का है, चार लेक्चर्स हैं, चार वेब नोट्स और two seventy nine multiple choice question हमें देखने को मिल रहा है इसमें। क्लियर? तो इसी तरीके से, और आपको देखो हर चैप्टर के साथ ना छह मिनट का ट्रायल फ्री दिया जा रहा है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे आपको पता चलेगा कि कैसे पढ़ाया गया। तो प्लीज पहले ट्रायल लेके देखिए, पसंद आए तो जरूरत है, फिर आपको क्या है, फिर आपको सिर्फ और सिर्फ इसको व्यू एड टू कार्ट करके परचेज करना, डायरेक्टली आप पोर्टल पे पहुंच जाएंगे और वहां से पेमेंट करके ये आपके पास मिल जाएगा, आपको कर सकते हैं। क्लियर? तो इसी तरीके से रीजनिंग और आपके पास इंग्लिश अभी माइक्रो कोर्स दिया गया है, प्लीज अवेल कीजिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। एंड मैं एक चीज जरूर दिखाऊंगा आपको मैं, देखिए ये हमारे वो सितारे हैं जो जगमगा रहे हैं, जिनका प्रकाश सूर्य से भी ज्यादा है। क्यों? क्योंकि अधिकारी बन चुके हैं। स्पर्श ने 51 रैंक लिया था, अर्नव जी का 56 था, जतिन का 91, दिव्या का 105, श्री एक सौ अठतीस, इसी तरीके से। और मैं नहीं कह रहा, हम 25 साल से नंबर वन क्यों बने हुए हैं, 1999 से लेके अभी तक क्यों नंबर वन है, रीजन है इसके पीछे क्या? ये शब्द देखो, ये किसी अधिकारी ने लिखे, मैंने नहीं लिखे, तो इनको देखिए, पढ़िए और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा क्यों abhimanu IAS नंबर वन बना हो लगातार पच्चीस साल से। क्लियर? तो please like share and subscribe करना मत भूलिए। चलिए, और सारे के सारे लिंक आपको फुल कोर्स, माइक्रो कोर्स और आपके क्या नाम है व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you.